Friends, welcome back my YouTube channel. आज हम बात करेंगे pregnancy की पूरी जानकारी के बारे में कि आपको फर्स्ट से 9th month में कौन से ऐसे बदलाव हैं जो देखने को मिलते हैं और आपके शरीर में क्या changes होते हैं pregnancy ke dauran, ताकि आपको एक हेल्प मिल सके pregnancy कंसीव के बाद हेल्प करने में कि कुछ ऐसे परिवर्तन होते हैं जो काफ़ी नॉर्मल रहते हैं, लेकिन कुछ महिलाएँ कंसीव के बाद काफ़ी कुछ चीज़ों से घबरा जाती हैं कि ऐसे सिम्टम्स क्यों हो रहे हैं, क्या कारण है, ऐसा नहीं होना चाहिए, या वो डॉक्टर के पास बार बार जाने लगते हैं। तो हल्के फुल्के सिम्टम्स देखिए pregnancy ke dauran होते हैं, आपको थोड़े सा सब्र करने की ज़रूरत है क्योंकि ये नॉर्मली है, इसमें दिक्कत लेने वाली या कोई ऐसे बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, कुछ काफ़ी परेशानी की बात नहीं है। तो हम पहले बात करते हैं फर्स्ट से जो थर्ड मंथ रहता है वो pregnancy का काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। इस समय आपको कौन से काम करने से बचना चाहिए जिससे आपकी pregnancy अच्छे से चल सके। तो आपकी बेबी की जैसे ही धीरे धीरे ग्रोथ होने लगती है यूट्रस के अंदर, टमी के अंदर, तो आपके शरीर में जो है काफ़ी तेज़ी से हार्मोनल चेंज होते हैं, जो आपको जो न्यू मोम बनने वाली हैं उनको तो काफ़ी समस्याएँ फेस करनी रहती हैं। जो दूसरी और तीसरी बार माँ बनने वाली हैं उनको थोड़ा सा एक्सपीरियंस रहता है कि हाँ pregnancy के समय ये सिम्टम्स हो सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि पहली pregnancy के समय कुछ भी ऐसे सिम्टम्स नहीं दिखाई देते हैं और दूसरी pregnancy के समय वो सिम्टम्स ज़्यादा तेज़ी से दिखाई देते हैं। तो, तो हम बात करते हैं pregnancy कंसीव फर्स्ट से आपके थर्ड मंथ, तो आपको बहुत अधिक नींद आ सकती है, सुस्ती आएगी, काम करने का मन नहीं करेगा, ऐसा लगेगा कि आप थोड़े से बीमार हो चुके हैं और आपको बार-बार बॉडी में कहीं भी पेन अचानक हो सकता है, हल्के से चक्कर आना और आराम करने का मन हो सकता है। तो आपको फर्स्ट से थर्ड मंथ में दिख सकते हैं। इसके साथ ही आपको बार-बार आप जो भी खाना खाते हैं आपको उल्टियाँ होंगी, वोमिटिंग होंगे, खाने का स्वाद अच्छा नहीं लगेगा। इसके साथ ही आपको पेट पर इचिंग हो सकती है क्योंकि पेट पर दबाव पड़ता है, बेबी यूट्रस में आ चुका है तो पेट पर बहुत अधिक खिंचाव होने लगता है, चुभन महसूस होती है, पेट में दर्द होता है। तो आप अच्छे लोशन का यूज़ कर सकते हैं जब आपको ऐसा लगता है, यानी कि pregnancy के सेवन से एट मंथ में ज़्यादा इचिंग होती है पेट के ऊपर, तो आप अच्छे लोशन का यूज़ कीजिए ताकि आपको थोड़ी सी कम इचिंग हो। और कपड़ा रख के ही आपके पेट पर सहलाएं, हाथों से ना करें क्योंकि इससे स्क्रैच बनेंगे और आपको दर्द हो सकता है। इसके साथ ही आपको थकान तो लगेगी ही, पीठ में दर्द ज़रूर होगा क्योंकि बेबी का जो वेट है आपके मांसपेशियों पर अधिक खिंचाव होता है, तो पीठ में दर्द होना काफ़ी स्वाभाविक बात है। वैसे ये सेवन्थ मंथ या फाइव मंथ से किसी किसी महिलाओं को होता है, कम होता है। जैसे जैसे pregnancy 9th month तक बढ़ती है पीठ का दर्द काफ़ी हद तक बढ़ जाता है, जिससे काफ़ी आपको परेशान होगी, लेकिन आपकी डिलीवरी के बाद तुरंत ये जो दर्द है, पीठ वाला दर्द है, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो आप हल्के से पानी से गर्म सिकाई ज़रूर करिए आपकी पीठ की, जिससे आपको थोड़ा सा रिलीफ मिले। इसके साथ ही काफ़ी कॉमन है सर में दर्द होना, आपके सर में दर्द हो सकता है। इस समय काफ़ी महिलाओं का स्ट्रेस रहता है, तो सर में दर्द होना काफ़ी नॉर्मली बात है, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस की वजह से कभी-कभी सर में दर्द होना या हल्के से चक्कर आना काफ़ी नॉर्मल है। इसके साथ ही हम बात करते हैं फूड क्रेविंग की। काफ़ी महिलाओं को बहुत अधिक भूख लगने लगती है, अलग-अलग तरीके का खाने का मन करता है। वहीं कुछ महिलाओं को भूख में कमी आ जाती है, तो ये महिला के शरीर पर डिपेंड करता है, क्योंकि दो महिलाएँ हैं, दोनों को हो सकता है अलग-अलग चीज़ें पसंद आएँ। किसी को खाना बहुत अधिक पसंद आता है, किसी को उस समय खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। नेक्स्ट की बात करते हैं मूड में चेंजेस होना। कभी आपको बहुत अच्छा लगता है, म्यूजिक सुनने का मन करता है, या कुछ अच्छा सोचते हैं, या कुछ भी आपको बहुत अच्छा लगता है, मन में खुशी होती है। और वहीं कुछ महिलाओं को बहुत ज़्यादा गुस्सा, चिड़चिड़ापन आता है, तो ये भी हार्मोनल चेंज की वजह से ही होता है, क्योंकि शरीर में एस्ट्रोजन प्रोस्टेजन का लेवल बढ़ता है तो ऐसी चीज़ें होने लगती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं पेट के निचले हिस्से में कड़कपन लगना। धीरे धीरे बेबी यूट्रस में जगह कर रहा है तो आपके निचले हिस्से में के जो दर्द हैं उनमें दर्द हो सकता है, उनमें पेड़ हो सकता है, कड़कपन लग सकता है, चुभन लग सकती है पीठ में, पेट में। इसके साथ ही कुछ महिलाओं को पैरों में, हाथों में और चेहरे पर बहुत अधिक सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, तो ये भी काफ़ी नॉर्मल है। कभी-कभी आपको ऐसे सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं, लेकिन बहुत अधिक हैं, ज़्यादा लंबे समय तक हैं तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। इसके साथ ही स्तनों में बदलाव होना, बेबी जब फीडिंग करता है उसके लिए मिल्क बनने लगता है महिला के शरीर में, तो आपको जो ब्रेस्ट हैं हेवी लग सकते हैं, सेंसिटिव लग सकते हैं, निप्पल का जो कलर है बहुत अधिक डार्क लग सकता है, क्योंकि अब उसमें कोलेस्ट्रॉम का रिसाव फाइव मंथ के बाद हल्का हल्का आपको दिखाई देगा। इसमें दर्द होना भी काफ़ी स्वाभाविक बात है। तो कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो आपको pregnancy के फर्स्ट से 9th month में कई हद तक फेस करने पड़ सकते हैं, तो आप घबराइए नहीं। इसके साथ ही फर्स्ट से थर्ड मंथ में किसी किसी महिलाओं को म्यूकस प्लग निकलता है, ये भी काफ़ी नॉर्मल है, चिंता ना करें इसके बारे में भी, क्योंकि ऐसा होता है कि बेबी जैसे ही यूट्रस में आता है तो बाहर की जो संक्रमण है, वायरस है, इन्फेक्शन है, धूल कण अंदर ना जा सकें, बेबी की सेफ्टी के लिए ही है, तो आप परेशान ना हों, बिल्कुल नॉर्मल बात है। म्यूकस प्लग निकलना, पतला निकलना, पानी जैसा निकलना, थुथला थुथला दिखाई देना, वाइट डिस्चार्ज होना काफ़ी नॉर्मल है, लेकिन बहुत अधिक होता है कि आपको चार से पाँच बार अपनी पेंटी चेंज करनी पड़ रही है, तब आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए, क्योंकि ये बहुत काफ़ी सेफ़ है और अच्छा है बेबी के लिए और आपकी सेफ्टी के लिए। तो कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो आपको pregnancy ke dauran दिखाई दे सकते हैं। पेट का आकार का बड़ा होना, और इसके साथ ही लीनिया नाइग्रा लाइन भी बने रहना। मेलेनिन की जब मात्रा शरीर में अधिक हो जाती है तो लीनिया नाइग्रा लाइन बन जाती है, नाभि बटन भी फूल कर बाहर आ जाता है। इसके साथ ही आपके चेहरे पर बहुत अधिक पिंपल्स होना, बालों का झड़ना, एड़ियों का फटना, पैरों का दुखना, ये भी काफ़ी नॉर्मल बात है। पेट का आकार छोटा होना, पेट का आकार बड़ा होना, बेबी की मूवमेंट बहुत अधिक होना या बहुत कम होना, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आपका पेट का आकार अगर आपके शरीर में इम्यूनिटी फ्लूइड ज़्यादा है तो हो सकता है आपका पेट आकार बड़ा हो, आपकी लंबाई के अनुसार भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि पेट छोटा है, पेट नहीं दिखता है तो baby safe नहीं है, बेबी बिल्कुल हैप्पी है, बिल्कुल सेफ़ है। तो आप इसकी चिंता ना करिए क्योंकि सबकी बॉडी के अकॉर्डिंग उनका पेट आकार और बच्चे का वो रहता है। बेबी का वेट लगातार बढ़ना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा मायने रखाता है। तो बहुत सारे महिलाएँ के बेबी छोटा है तो बेबी अंदर बढ़ रहा है कि नहीं, इसमें आप ना लगे रहें, बिल्कुल baby safe है, आप भी हैप्पी रहिए, खुश रहिए। इसके साथ ही आपको फॉलिक एसिड ज़रूर लेना चाहिए, आयरन कैल्शियम की गोली आपको हॉस्पिटल में या जो भी आपके डॉक्टर हैं वो आपको ज़रूर सप्लीमेंट करेंगे कि आपको कौन सी टेबलेट्स आयरन कैल्शियम की लेनी चाहिए जिससे आपके बेबी को आयरन कैल्शियम पर्याप्त मात्रा में और अच्छी मात्रा में मिलता रहे। इससे बेबी को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मिलेगा, खून की सप्लाई है जो बढ़ेगी और बेबी में कुछ ऐसी हल्की फुल्की चीज़ें रहती हैं वो पूरी होती हैं। और आपको भी क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन की ज़्यादा ज़रूरत रहती है pregnancy ke dauran, baby के बॉडी तक भी जाता है आपके थ्रू ही, तो आप अच्छा खाइए पिए और सप्लीमेंट ज़रूर लीजिए डॉक्टर से अपनी। इसके साथ ही कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसे pregnancy के समय आपको ध्यान रखना चाहिए। आपके खाने पीने का ध्यान दीजिए, अपनी समय समय पर टेबलेट लेते रहिए जो भी आपको दी है, और आपके वेट का ज़रूर ध्यान रखिए। बहुत अधिक वेट pregnancy के समय डिलीवरी में काफ़ी परेशानी हो सकती है, तो अपने वेट को मेंटेन रखिए, खुश रहिए, हैप्पी रहिए, अच्छा खाइए, अच्छा सोचिए, खाना खाने के बाद थोड़ा सा वॉक कीजिए, घर के छोटे मोटे काम करते रहिए। जितना ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे उतना ज़्यादा आपके बेबी के लिए और आपके लिए अच्छा रहेगा। ज़्यादा स्ट्रेस ना लें क्योंकि ये normal delavery में काफ़ी दिक्कत होती है स्ट्रेस की वजह से। तो आप जितना ज़्यादा हैप्पी रहेंगे, म्यूज़िक सुनिए, जो भी आपको अच्छा लगता है वो करिए, लगातार पॉजिटिव सोचिए, जैसा माँ सोचता है वैसे ही बच्चे पर गर्भ में असर पड़ता है बेबी के। तो आप जितना ज़्यादा हैप्पी रहेंगे, जितना ज़्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, बेबी भी उतना ही रहेगा। और आप अच्छे ड्राई फ्रूट्स, हरी पत्तेदार सब्जियां, दालों का सेवन कर सकते हैं। फर्स्ट से थर्ड मंथ में आपको गर्म चीज़ों का सेवन करने से बचना चाहिए, ऊंची हील पहनने से बचना चाहिए, चढ़ाव को चढ़ने से बचना चाहिए। इसके साथ ही भारी वजन जो रहते हैं उनको उठाने से भी आपको pregnancy ke dauran बचना चाहिए। इसके साथ ही आपको कई बार चलते फिरते बेबी की मूवमेंट महसूस होगी, कड़कपन लगेगा थोड़ा सा हल्का सा, कहीं कहीं आपको चलते फिरते हुए पेन भी हो सकता है, तो आप बैठ जाइए। अगर आपको सोने में दिक्कत आती है तो आपके पैरों के नीचे जो पिलो रहता है उसको लगाइए ताकि आपको पैर को रिलीफ मिले, क्योंकि पैरों में कई बार pregnancy ke dauran अकड़न आ जाती है।
और बहुत अधिक कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको सहन नहीं कर पा रहे हैं, प्राइवेट पार्ट में दर्द है, आपको बहुत अधिक उल्टियाँ हो रही हैं काफ़ी चीज़ें खाने के बाद भी, तो आप आपके डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। डॉक्टर के ट्रीटमेंट के साथ ही इन चीज़ों को फॉलो कीजिए। आज की video में बस इतना ही। video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। कुछ क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। Thanks watching for this video.